Hello my friends, welcome back to our channel mechanical jobs. दोस्तों एक और लेटेस्ट वीडियो आपके लिए लेकर आए फ्रेंड। बहुत ही बढ़िया दोस्तों वैकेंसी है ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनी और Diploma Engineer Trainee की। दोस्तों लार्ज स्केल पे हायरिंग है, फ्रेशर कैंडिडेट कंपनी को चाहिए और मल्टीनेशनल ग्रुप है, Sandhar Group। सो दोस्तों ये टॉप की ऑटो जो है कंपनी है, मल्टीनेशनल कंपनी है और यहाँ पर कंपनी लार्ज स्केल पे जो हायरिंग लेकर आई है, मिस मत करना। पूरा डिटेल में आपको बता रहा हूँ किस तरह आप इसके लिए अप्लाई करेंगे। इससे पहले कहूँगा अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर लें। सो आइए फ्रेंड स्टार्ट कर लेते हैं, पूरा आपको डिटेल में आगे बता रहे हैं। सो दोस्तों यहाँ पर आपने गूगल खोलना और गूगल के अंदर लिख देना है Sandhar Group। सो दोस्तों जैसे ही आप Sandhar Group लिख के सर्च करेंगे आप देखेंगे कंपनी की ये वेबसाइट आ जाएगी W W dot Sandhar group dot com. दोस्तों इसको आपने क्लिक करना है। जैसे आप इसे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कंपनी की दोस्तों ये वेबसाइट ओपन हो चुकी है और यहाँ पर दोस्तों आपने नीचे आना है। यहाँ पर जैसे ही आप नीचे आएंगे सो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे इसका दिखेगा आपको करियर्स के साथ ही, ठीक है। तो आपके जैसे ही आप आएंगे होम पेज पे आपको इसका करियर्स का पेज दिखेगा और यहाँ पर लिखा गया life at the rate Sandhar. तो दोस्तों यहाँ पर जो है ये एरो दिया गया, इस एरो को आपने क्लिक करना है। इस एरो को जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आएगा इसका करियर्स का पेज ओपन होगा और यहाँ पर आपको दिखेगा व्यू ओपनिंग्स। इस व्यू ओपनिंग्स को दोस्तों आपने क्लिक करना है और फर्दर यहाँ पर पेज जो कंपनी ने लगाया है या जहाँ अपने जॉब आपको दिखेगी वो यहाँ पर आप पहुँच जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आपको लिखेगा फाइंड Jobs और नियर लोकेशन। देखिए यहाँ लिखा है सिटी, स्टेट या कंट्री, ठीक है। तो यहाँ पर हम डायरेक्ट जो है इंडिया यहाँ पर लिख देंगे और इंडिया लिख के दोस्तों यहाँ पर हम इसको है राइट हैंड साइड में जो सर्च का बटन है इसको सर्च के बटन को क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखेंगे यहाँ पर लेटेस्ट ओपनिंग आ जाएगी। अभी अभी जो वैकेंसी कंपनी ने डाली है कल रात ही जूनियर इंजीनियर की दोस्तों वैकेंसी यहाँ पर डाली है, ठीक है। तो जूनियर इंजीनियर की जो वैकेंसी है इसको आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देखेंगे ये क्वालिटी एश्योरेंस के लिए जूनियर इंजीनियर कंपनी को चाहिए। डिप्लोमा इन मैकेनिकल वाले दोस्तों यहाँ पर कंपनी को चाहिए। फुल टाइम ओपनिंग है और जो ओपनिंग है वो है कृष्णागिरी तमिलनाडु के लिए यहाँ पर आपके लिए वैकेंसी है जो है कंपनी ने यहाँ पर पोस्ट की है। जॉब आईडी है वन ज़ीरो वन सेवन, ठीक है। तो बहुत अच्छी ओपनिंग है यहाँ पर फ्रेशर कैंडिडेट के लिए, डिप्लोमा मैकेनिकल वालों के लिए। तो यहाँ पर फ्रेशर से लेकर अगर आपके पास दो साल तक का भी एक्सपीरियंस है तो भी आप दोस्तों यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर उसके अलावा जो वैकेंसी है वो है यहाँ पर एग्जीक्यूटिव पीपीसी की, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये वैकेंसी है यहाँ पर अगर आपके पास दो से तीन साल तक का एक्सपीरियंस है प्रोडक्शन प्लानिंग एंड कंट्रोल में तो यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। दो बारह दो हज़ार बाईस की वैकेंसी। उसके बाद दोस्तों वैकेंसी है अट्ठाईस ग्यारह दो हज़ार बाईस को कंपनी लगाई है Diploma Engineer Trainee, ठीक है। तो डिप्लोमा वाले भी यहाँ पर जो है अप्लाई कर सकते हैं Diploma Engineer Trainee की वैकेंसी में। आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर ये जो कंपनी डाली है अट्ठाईस ग्यारह दो हज़ार बाईस को जैसी यह कंपनी डाली है डिप्लोमा मैकेनिकल वाले यहाँ पर जो है वो अप्लाई यहाँ पर कर सकते हैं। फुल टाइम जॉब है। ये जो वैकेंसी है आपकी जो है बेंगलुरु के लिए है, कर्नाटका के लिए, ठीक है। तो दोनों में ये है लास्ट स्केल पे हायरिंग है। अब चलिए और भी जो है आपको मैं वैकेंसी यहाँ पर दिखा रहा हूँ। इसके अलावा जो है एक्सपीरियंस्ड वैकेंसी भी दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं। सब स्टाफ प्रोडक्शन की वैकेंसी है, assistant manager PPC and dispatch की वैकेंसी है, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे असिस्टेंट मैनेजर की वैकेंसी है, प्रोक्योरमेंट की वैकेंसी है, एग्जीक्यूटिव एचआर की वैकेंसी है, पीपीसी की वैकेंसी है। दोस्तों यहाँ पर जो है प्रोडक्शन जो है उसके लिए डिपार्टमेंट के लिए ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग चाहिए। लास्ट स्केल पे हायरिंग है। चौबीस ग्यारह दो हज़ार बाईस को कंपनी लगाई है, अभी भी ओपन है। फिलहाल इसको सात आठ दिन हो चुके हैं, बट अभी भी वैकेंसी ओपन है। किसी भी इंडिया में अभी तक कैंडिडेट ने यहाँ पर कंपनी की वेबसाइट को क्लिक करके अप्लाई नहीं की है, क्योंकि इसके अलावा कहीं भी ये जॉब पोस्ट नहीं हुई है, सिर्फ कंपनी की वेबसाइट पे यहाँ पर दोस्तों आई हुई है। तो ग्रेजुएट Engineer Trainee प्रोडक्शन ये है, और आपको बता भी रहा हूँ किस तरह दोस्तों आप इसके लिए अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर बी बी टेक मैकेनिकल वाले अप्लाई कर सकते हैं। फुल टाइम ओपनिंग है बेंगलुरु कर्नाटका के लिए। अब देखिए कोई भी आपने जॉब अप्लाई करनी है तो ये अप्लाई नाउ का बटन दिया गया है। इस अप्लाई नाउ के बटन पे जैसे ही आप यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर अपना एक ईमेल आईडी यहाँ पर डाल के उसके बाद दोस्तों आपने नेक्स्ट कर देना। मैं आपको बता रहा हूँ आगे किस तरह दोस्तों यहाँ पर आप अप्लाई करेंगे। सो दोस्तों नेक्स्ट करने के बाद आपसे एक वेरिफिकेशन कोड आपके ईमेल आईडी पे आएगा, उस वेरिफिकेशन कोड को आपने डालना है। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप आ जाएंगे। तो यहाँ पर आप बहुत मेन चीज़ है जो देखेंगे क्या क्या आपने फिल करना है, सिर्फ आपके दो मिनट लेंगे, बहुत ध्यान से आप देख लेना क्या क्या आपने फिल करना है। अपना लास्ट नेम हो गया, अपना फर्स्ट नेम हो गया दोस्तों, उसके बाद आपका टाइटल आ गया, ठीक है। तो आपका मिस्टर या मिस जो है जो भी अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पर, मेल फीमेल, अपना ईमेल आईडी आ गया, उसी ईमेल आईडी को दोबारा डालेंगे, अपना फ़ोन नंबर यहाँ पर डालेंगे। तो दोस्तों अपना एड्रेस यहाँ पर डालेंगे आप, एड्रेस के बाद अपना सिटी, पिन कोड, स्टेट आपका आ जाएगा, जेंडर मेल फीमेल, तो अपना date of birth, marital status या मैरिड है अनमेरिड, अपना रिलीजन डालेंगे। अगर आप मैरिड है तो बताएंगे एनिवर्सरी डेट आपकी कौन सी, अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आप डालेंगे, ठीक है। आइडेंटिफिकेशन पे जो है आप यहाँ पर कुछ भी डाल सकते हैं, अपना पैन कार्ड या फिर आधार कार्ड का। तो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन अपना फादर्स नेम, अपना ब्लड ग्रुप, यहाँ पर अपना कास्ट जो है आपकी, तो उसके अलावा आपकी higher education qualification, Aadhaar number या पैन नंबर आपका है, ठीक है, वो आपने यहाँ पर डालना है। इमरजेंसी कॉन्टैक्ट डिटेल्स में अपनी फैमिली की डिटेल्स यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं, कौन कौन आपकी फैमिली में है। सो दोस्तों यहाँ पर कंपनी जो लिख रही है, तो कंपनी ये लिख रही है कि अगर आप, ये कंपनी है उनके फ्रेंड क्लब्स हैं, तो अगर आप इसमें से किसी भी कंपनी में आप काम कर रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ बहुत ध्यान से आप देख सकते हैं ये सारी कंपनीज है जो जीत गई हैं, ये सभी एम एन सीज कंपनी, अगर आप उसमें से काम कर रहे हैं तो यहाँ पर आपने बताना है येस या नो। अगर नहीं कर रहे नो करना है, अगर येस है तो येस आपने करके बताना है, ठीक है। उसके अलावा और भी यहाँ पर कंपनी बताई गई है, उसके अलावा भी अगर आप यहाँ पर इन कंपनीज में भी काम कर रहे हैं तो भी आपको बताना है। अगर आप फ्लेक्सिबल शिफ्ट्स में आ सकते हैं तो ऑब्वियसली आपको येस करना है। लीगल राइट्स है इंडिया में येस। प्लेस ऑफ बर्थ आपका जो है वो आपको बताना है कहाँ का है, इंडिया का है, ठीक है, तो इंडिया लिख दें प्लेस ऑफ बर्थ। तो for opening a new salary account, ठीक है, अगर आप नो सैलरी अकाउंट है किसमें आपको चाहिए, येस बैंक या कुछ भी है, तो आप लिख सकते हैं किसी बैंक को आप सेलेक्ट यहाँ पर कर सकते हैं। ठीक है, अपना आधार नंबर यहाँ पर देंगे, अपना एजुकेशन डिटेल्स, एक्सपीरियंस अगर आपके पास मैक्सिमम एक साल तक का तो डाल सकते हैं, नहीं तो इसको लीव कर दीजिए। ठीक है, तो आपको एक्सपीरियंस यहाँ पर नहीं चाहिए, फ्रेशर कैंडिडेट यहाँ पर आप अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर अपने डॉक्यूमेंट्स में अपना अपलोड रिज्यूमे और Cover Letter आपने ऐड करना है। किसी भी तरह का उनका टेम्पलेट चाहिए वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ले सकते हैं। तो उसके बाद किसी तरह भी आपके पास सर्टिफिकेशन है उनको ऐड कर सकते हैं। ठीक है, वर्क प्रेफरेंसेस बता सकते हैं कि आपको ट्रैवल करना है डोमेस्टिकली या इंटरनेशनली, नहीं करना तो नो कर दीजिए। विलिंग टू रिलोकेट, ठीक है, अगर कंपनी चाहिए आपको अब्रॉड में रीलोकेट करना है तो येस कीजिए, नहीं करना चाहते तो नो कर दीजिए। प्रेफर्ड लोकेशन बता सकते हैं। वैसे जो है जॉब के अकॉर्डिंग आपको जहाँ की जॉब है वहाँ जाके तो जॉब आपको करनी पड़ेगी, क्योंकि कंपनी का वही मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है। आईडी प्रूफ्स आपने अटैच करनी है, अपना आधार या वोटर आईडी या पैन कुछ भी उनमें से। ठीक है, तो अपनी क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट यहाँ पर अटैच कर सकते हैं आप। जहाँ स्टार लगा है जो यहाँ पर यहाँ पर अपलोड करना आपको ज़रूरी है। ठीक है, अगर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो अटैच कर सकते हैं, नहीं तो इसे रहने दीजिए। तो अपनी लैंग्वेज डिटेल्स आपकी हो गई। उसके बाद दोस्तों कंपनी पूछ रही है किसी भी तरह की आपके पास स्कॉलरशिप आपको मिला है तो डाल सकते हैं। अगर आपकी डिग्री ऑनर्स में है या स्कूलिंग में ऑनर्स में किया है तो वो भी डाल सकते हैं यहाँ पर। तो डिटेल्स ऑफ ओरिजिनल पेपर को थीसिस आपने कंप्लीट किया उसके बारे में आप बता सकते हैं। किसी तरह की मेंबरशिप आपके पास वो भी आप यहाँ बता सकते हैं। किसी भी तरह की फिजिकल डिसेबिलिटी है तो भी यहाँ पर आप बता सकते हैं। तो किसी की तरह का क्रिमिनल आपका कोई केस वगैरह चल रहा है तो येस कीजिए, नहीं तो नो कीजिए। अगर येस करेंगे तो उसके बारे में डिटेल आपको डालनी पड़ेगी। आपकी hobbies and extra curriculum activities, ठीक है, social religion and cultural political organisation के बारे में आप बता सकते हैं। अगर आप किसी के साथ भी ज्वाइंट है, आपकी स्किल्स एंड स्ट्रेंथ क्या है, so what responsibility would you like to take up. ठीक है, आपकी ग्रॉस सैलरी, आपका प्रेजेंट सीटीसी तो बताना है, अगर आप काम कर रहे हैं, नहीं कर रहे तो आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखना। ठीक है, तो यहाँ पर किसी भी तरह का स्टार नहीं लिखा तो यहाँ पर आपको ज़रूरी नहीं है यहाँ पर बताना कुछ भी चीज़ें। तो उसके बाद कोई रेफरेंसेज आप डाल सकते हैं, नहीं है तो यहाँ पर आपको फिर टर्म्स एंड कंडीशन में जो है टिक करके यहाँ पर अपना फुल नेम लिख के और यहाँ पर आपको दोस्तों अपना प्रोफाइल सबमिट कर देना। सिर्फ दो से तीन मिनट लगेंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। मैं आशा करता हूँ यहाँ पर आपको दी गई जानकारी अच्छी लगेगी तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।